झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
इस बार किसानों को कपास के अच्छे भाव मिल रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से कपास के भावों में रिकॉर्ड तेजी देखी जा रही है, जिससे किसान भाई बहुत खुश हैं। वहीं कपास की कीमतों में बढ़ोतरी का फायदा उन कपास उत्पादक किसानों को मिल रहा है, जिन्होंने अपनी कपास की फसल को रोक रखा हुआ था। कपास का सीजन खत्म होने के बावजूद बाजार में कपास की मांग बनी हुई है और कीमतों में बढ़ोतरी जारी है। ये पहला मौका है कि किसानों को कपास के इतने ऊंचे भाव मिल रहे हैं। वहीं रूस यूक्रेन युद्ध के चलते सभी फसलों के भावों में तेजी देखी गई है। इसमें गेहूं, sarson प्रमुख हैं। अब कपास भी इसमें शामिल हो गया है। वहीं गुलाबी सुंडी के प्रकोप से कपास की फसल को नुकसान हुआ है। इससे कपास का उत्पादन घटा है। यही कारण है कि बाजार में कपास की मांग के अनुसार उत्पादन नहीं हो पाया। वहीं परिणाम स्वरूप भावों में तेजी का रुख बना हुआ है। कपास के भाव की रिकॉर्ड स्तर पर है और ये पैसे कमाने का सुनहरा अवसर बन गया है। इसे देखते हुए खरीद केंद्र को अगले दस दिनों के लिए और खोले जाने का फैसला किया गया। इससे किसानों को काफ़ी लाभ होगा। वहीं सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र की मंडियों में कपास का भाव चौदह हजार रुपये के रिकॉर्ड स्तर को छू गया है। यहाँ की मंडियों में इस सीजन कपास के भावों में एक बार फिर गिरावट नहीं आई है। कपास उत्पादक किसानों को इस बार अब तक का सबसे अधिक भाव मिल रहा है। वहीं कृषि विभाग के अनुसार इस बार कपास का रकबा अधिक होने का अनुमान है, क्योंकि इस बार किसानों को कपास के अच्छे दाम मिल रहे हैं। ऐसे में कपास किसान अब अधिक रकबे में कपास की खेती में रुचि दिखा सकते हैं। इस बार मंडियों में कपास के ऊंचे भाव मिल रहे हैं। देश की प्रमुख मंडियों में कपास के जो भाव चल रहे हैं वह इस बार कुछ अलग प्रकार के हैं। वहीं बता दें, महाराष्ट्र वर्धा की सिंधी मंडी में कपास का औसत भाव तेरह हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है। वहीं अकोला मंडी में कपास का भाव बारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल है। साथ ही महाराष्ट्र की अन्य मंडियों में कपास का भाव बारह हज़ार छः सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहा है। वहीं गुजरात की जामनगर मंडी में कपास का भाव बारह हज़ार एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल, वहीं भावनगर मंडी में कपास का भाव बारह हज़ार सौ रुपये प्रति क्विंटल और राजकोट मंडी में कपास का भाव बारह हज़ार एक सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है।
इसी प्रकार धोराजी मंडी में कपास का भाव बारह हज़ार एक सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहा है। वहीं हरियाणा की रोहतक मंडी में कपास का भाव नौ हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है। तो वहीं ऐलनाबाद मंडी में कपास का भाव नौ हज़ार पाँच सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। हरियाणा की फतेहाबाद मंडी में कपास के भाव नौ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल चल रहे हैं। तो हिसार मंडी में कपास के भाव नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहे हैं। वहीं महम मंडी में कपास का भाव नौ हज़ार पाँच सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल, तो आदमपुर मंडी में कपास के भाव नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल है। इसी तरह सिरसा मंडी में मध्य कपास का भाव नौ हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है। तो क्वालिटी के अनुसार कपास का MSP यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य पाँच हज़ार सात सौ छब्बीस और छः हज़ार पच्चीस रुपये है, जबकि बाज़ार में कपास का भाव बारह हज़ार के ऊपर बना हुआ है। इस तरह देखा जाए तो MSP और बाज़ार भाव में दुगना अंतर है। इससे किसान जिन्होंने अपनी फसल MSP में नहीं बेचकर बाज़ार में व्यापारियों को बेची, उन्होंने इसे अच्छा मुनाफा कमाया है। वहीं जो किसान कपास की फसल को रोक कर बेच रहे हैं, वह इससे अब भी इससे लाभ प्राप्त कर रहे हैं। कपास के भावों में अभी फिलहाल तेज़ी बनी हुई है। बाजार जानकारों की माने तो अभी कपास के भाव में गिरावट के बहुत कम आसार हैं। जो किसान कपास को रोक कर चल रहे हैं उन्हें लाभ हो रहा है, इसलिए अभी फ़िलहाल कपास का भाव ऊंचा बना रहेगा। Bureau report, market times TV.